दोस्तों नमस्कार, यह है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों मार्गदर्शन एनसीईआरटी श्रृंखला में आज की वीडियो में आप पढ़ेंगे दसवीं कक्षा के राजनीति विज्ञान यानी नागरिक शास्त्र का छठा अध्याय जो है राजनीतिक दल या Political parties. दोस्तों इस अध्याय में आप जानेंगे राजनीतिक दल क्या होता है, इसका अर्थ क्या है, इसकी परिभाषा क्या है, राजनीतिक दल की प्रमुख विशेषताएं क्या हैं और राजनीतिक दल की आवश्यकता या ज़रूरत क्यों पड़ती है किसी भी लोकतांत्रिक व्यवस्था के लिए, और किस प्रकार की दलीय व्यवस्था किसी लोकतंत्र के लिए आवश्यक होती है, राजनीतिक दलों की प्रमुख कमियां या दोष क्या हैं और इनमें सुधार के कौन-कौन से उपाय किए जा सकते हैं। साथ ही आप जानेंगे राष्ट्रीय दल, क्षेत्रीय दल, राज्य स्तरीय दल किसे कहते हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों राजनीतिक दल बहुत ही महत्वपूर्ण है किसी लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था के लिए, क्योंकि शासन व्यवस्था बनाने, संविधान रचने, चुनावी राजनीति और सरकार के गठन और संचालन में राजनीतिक दल बहुत ही महत्वपूर्ण होते हैं। और राजनीतिक दलों के बारे में जो कुछ हो सकता है विस्तार से हम इसमें पढ़ेंगे। सबसे पहले जानते हैं कि राजनीतिक दलों की ज़रूरत या आवश्यकता क्यों पड़ती है। दोस्तों किसी भी लोकतांत्रिक व्यवस्था की संस्थाओं में राजनीतिक दल अलग से दिखाई देते हैं और अधिकतर आम नागरिकों के लिए लोकतंत्र का मतलब राजनीतिक दल ही होता है। अगर आप देश के दूर दराज और ग्रामीण इलाकों में जाएं और कम पढ़े लिखे लोगों से बात करें तो संभव है आपको ऐसे लोग मिलें जिन्हें संविधान के बारे में या सरकार के स्वरूप के बारे में कुछ भी नहीं पता हो, लेकिन राजनीतिक दलों के बारे में इन्हें ज़रूर कुछ न कुछ मालूम होता है। दोस्तों पार्टियों के बारे में हर कोई कुछ न कुछ जानता है, तो इसका मतलब ये नहीं कि पार्टियां बहुत लोकप्रिय हैं। अधिकतर लोग आमतौर पर दलों के बारे में खराब राय रखते हैं और अपनी लोकतांत्रिक व्यवस्था और राजनीतिक जीवन की हर बुराई के लिए वो दलों को ही जिम्मेदार मानते हैं। दोस्तों सामाजिक और राजनीतिक विभाजन के लिए, अलगाव के लिए, जातिगत आधार पर, धर्म के आधार पर, क्षेत्र के आधार पर, इन सब के लिए भी दलों को ही दोषी माना जाता है। तो ऐसे में ये सवाल स्वाभाविक रूप से उठता है कि क्या हमें सचमुच राजनीतिक दलों की ज़रूरत है? दोस्तों करीब सौ साल पहले दुनिया के बस कुछ ही देशों में, और वो भी गिनती के राजनीतिक दल थे, और आज गिनती के ही देश ऐसे हैं जहां कोई राजनीतिक दल नहीं है। दुनिया भर के लोकतांत्रिक देशों में राजनीतिक दल इतने सर्वव्यापी क्यों हो गए? आइए सबसे पहले इस सवाल का जवाब दें। दोस्तों राजनीतिक दल की आवश्यकता क्यों पड़ती है? देखिए राजनीतिक दल का अर्थ जान लेते हैं सबसे पहले। दोस्तों राजनीतिक दल को लोगों को एक ऐसे संगठित समूह के रूप में समझा जा सकता है जो चुनाव लड़ने और सरकार में राजनीतिक सत्ता हासिल करने के उद्देश्य से काम करते हैं। तो जब आप राजनीतिक दल की परिभाषा पढ़ेंगे तो राजनीतिक दल का अर्थ या परिभाषा ऐसे है कि राजनीतिक दल लोगों का ऐसा संगठित समूह है जो चुनाव लड़ने और सरकार में राजनीतिक सत्ता हासिल करने के उद्देश्य से काम करता है और समाज के सामूहिक हित को ध्यान में रखकर ये समूह कुछ नीतियाँ और कार्यक्रम तय करता है। सामूहिक हित एक विवादास्पद विचार है, इसे लेकर ही सबकी राय अलग-अलग बनती है। यहाँ पर देखिए विभिन्न दीवारों पर राजनीतिक दलों के चुनाव चिन्ह या उनके प्रतीकों को प्रदर्शित किया गया है। दोस्तों यहाँ पर देखिए एक कार्टून है कि किस तरह से आर के लक्ष्मण की कार्टून है कि इतने आड़े वक्त में हमारे सारे नेता कहाँ चले गए, जब कोई ज़रूरत पड़ती है तो सारे नेता हमारे कहाँ चले जाते हैं, लेकिन चुनाव के समय वो सब हाजिर हो जाते हैं। दोस्तों राजनीतिक दल लोगों को ये समझाने का भी प्रयास करते हैं कि उनकी नीतियाँ औरों से बेहतर हैं। वे लोगों का समर्थन पाकर चुनाव जीतने के बाद उन नीतियों को लागू करने का भी प्रयास करते हैं। इस प्रकार दल किसी समाज के बुनियादी राजनीतिक विभाजन को भी दर्शाता है। पार्टी समाज के किसी एक हिस्से से संबंधित होती है, इसलिए उसका नजरिया समाज के उस वर्ग समुदाय विशेष की तरफ झुका होता है। दोस्तों किसी दल की पहचान उसकी नीतियों और उसके सामाजिक आधार से भी तय होता है। राजनीतिक दल के जो तीन प्रमुख हिस्से होते हैं उसमें नेता, सक्रिय सदस्य और अनुयायी या समर्थक होते हैं। आइए जानते हैं राजनीतिक दलों के प्रमुख कार्य कौन-कौन से हैं। दोस्तों राजनीतिक दल राजनीतिक पदों को भरने का काम करते हैं और राजनीतिक सत्ता का इस्तेमाल करते हैं। दल इस काम को कई तरह से करते हैं, आइए उनके बारे में विस्तार से जानते हैं। पहला काम राजनीतिक दलों का है कि वो चुनाव लड़ते हैं और अधिकांश लोकतांत्रिक देशों में चुनाव राजनीतिक दलों द्वारा खड़ा किए गए उम्मीदवारों के बीच लड़ा जाता है। राजनीतिक दल उम्मीदवारों का चुनाव कई तरीकों से करते हैं। अमेरिका जैसे कुछ देशों में उम्मीदवार का चुनाव दल के सदस्य और समर्थक करते हैं और इस तरह से उम्मीदवार चुनने वाले देशों की संख्या बढ़ती जा रही है। देखिए दूसरा कार्य क्या है राजनीतिक दलों का कि दल अलग-अलग नीतियों और कार्यक्रमों को मतदाताओं के सामने रखते हैं और मतदाता अपनी पसंद की नीतियां और कार्यक्रम चुनते हैं। और देश के लिए कौन सी नीतियां ठीक हैं, अगर इन सब के बारे में हमारी राय अलग-अलग हो सकती है, पर कोई भी सरकार इतने अलग विचारों को एक साथ लेकर नहीं चल सकती है। और लोकतंत्र में समान या मिलते-जुलते विचारों को एक साथ लाना होता है ताकि सरकार की नीतियों को एक दिशा दी जा सके। पार्टियां या दल वही काम करते हैं। पार्टियां हर तरह के विचारों को कुछ बुनियादी राय तक समेट लेती हैं जिनका वो समर्थन करती हैं। तीसरा कार्य क्या है राजनीतिक दलों का कि ये कानून के निर्माण में निर्णायक भूमिका निभाती हैं, क्योंकि कानून पर औपचारिक बहस होती है, उन्हें विधायिका में पास करवाना पड़ता है, लेकिन विधायिका के अधिकतर सदस्य किसी न किसी दल के सदस्य होते हैं। और चौथा कार्य है दल ही सरकार बनाते हैं और शासन चलाते हैं। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण है क्योंकि जो दल स्पष्ट बहुमत प्राप्त करता है या लोगों का जिसको जनमत या बहुमत प्राप्त होता है, वो जो है सरकार बनाने का काम करते हैं। और बड़े फैसल, बड़े फैसले राजनेता लेते हैं। ये नेता विभिन्न दलों के होते हैं, पार्टियाँ नेता चुनती हैं, उनको प्रशिक्षित करती हैं और फिर पार्टी के सिद्धांतों और कार्यक्रमों के अनुसार फैसले करने के लिए उन्हें मंत्री बनाती हैं। पांचवा महत्वपूर्ण कार्य, चुनाव हारने वाले शासक दल के विरोधी पक्ष की भूमिका निभाते हैं और ये गलत नीतियाँ, जो सरकार की गलत नीतियाँ और असफलताओं हैं, उनकी आलोचना करने के साथ अपनी अलग राय रखते हैं और विपक्षी दल सरकार के खिलाफ आम जनता को गोलबंद भी करते हैं। छठा कार्य राजनीतिक दलों का है, जनमत निर्माण में दल महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। वे जिन मुद्दों को उठाते हैं उन पर बहस करते हैं। विभिन्न दलों के लाखों कार्यकर्ता देश भर में बिखरे होते हैं। समाज के विभिन्न वर्गों में उनके मित्र संगठन या दबाव समूह भी काम करते रहते हैं और दल कई दफे लोगों की समस्याओं को लेकर आंदोलन भी करते हैं। सातवां प्रमुख कार्य क्या है कि दल हमारी सरकारी मशीनरी और सरकार द्वारा चलाए गए कल्याण कार्यक्रमों तक लोगों तक पहुंच बनाते हैं। एक साधारण नागरिक के लिए किसी अधिकारी की तुलना किसी राजनीतिक कार्यकर्ता से जब हम जान पहचान बनाते हैं, उनसे संपर्क साधना आसान होता है और इस कारण लोग दलों पर पूरा विश्वास न करते हुए भी उन्हें अपने करीब मानते हैं और दलों को हर हाल में लोगों की मांगों और ज़रूरतों पर ध्यान देना होता है, वरना अगले चुनाव में लोग उन्हें हरा सकते हैं और उन्हें बाहर का रास्ता दिखा सकते हैं। दोस्तों, राजनीतिक दलों के कार्य आपने जान लिया है क्या काम करते हैं। चुनाव लड़ते हैं, सत्ता में भागीदारी करते हैं, लोगों को प्रशिक्षित करते हैं, सरकार बनाते हैं, चलाते हैं, कानूनों का निर्माण करते हैं। राजनीतिक दलों की ज़रूरत। दोस्तों, शुरू में हमने पढ़ा कि राजनीतिक दलों की ज़रूरत क्या है। दोस्तों, राजनीतिक दलों की ज़रूरत इन्हीं सब कामों के लिए होती है, क्योंकि ये बात आधुनिक लोकतंत्रों में और अधिक महत्वपूर्ण है, क्योंकि राजनीतिक दलों के बिना शासन नहीं चल सकता है। दोस्तों, हम गैर दलीय आधार पर होने वाले पंचायत चुनाव का उदाहरण देखें तो इन चुनाव में दल औपचारिक रूप से अपने उम्मीदवार नहीं करते, लेकिन खड़े करते, लेकिन हम पाते हैं कि चुनाव के अक्सर पर अवसर पर पूरा गांव कई खेमों में बंट जाता है। हर खेमा सभी पदों के लिए अपने उम्मीदवारों का पैनल उतारता है। राजनीतिक दल भी यही काम करते हैं और यही कारण है कि हमें दुनिया के लगभग सभी देशों में राजनीतिक दल नज़र आते हैं, चाहे वो छोट देश, छोटा देश हो, बड़ा देश हो, पुराना हो, विकसित हो या विकासशील। दोस्तों, राजनीतिक दलों का उदय प्रतिनिधित्व पर आधारित लोकतांत्रिक व्यवस्था में उभार के साथ जुड़ा हुआ है और हम पढ़ चुके हैं कि कई बड़े समाजों के प्रतिनिधित्व आधारित लोकतंत्र की जरूरत होती है। जब समाज बड़े और जटिल हो जाते हैं तब उन्हें विभिन्न मुद्दों पर अलग-अलग विचारों को समेटने और सरकार की नज़र में लाने के लिए किसी माध्यम या एजेंसी की ज़रूरत होती है।
विभिन्न जगहों से आए प्रतिनिधियों को साथ करने की ज़रूरत होती है ताकि एक जिम्मेवार सरकार का गठन हो, उन्हें सरकार का समर्थन करने या उन पर अंकुश रखने, नीतियों को समर्थन करने या विरोध करने के लिए उपकरणों की ज़रूरत होती है और प्रत्येक प्रतिनिधि सरकार की ऐसी जो भी ज़रूरतें होती हैं राजनीतिक दल उनको पूरा करते हैं। और इस तरह हम कह सकते हैं कि राजनीतिक दल लोकतंत्र की अनिवार्य शर्त होते हैं। यहाँ पर देखिए किस तरह से भाजपा महिला मोर्चा की कार्यकर्ता प्याज और रसोई की कीमतें बढ़ने के विरोध में प्रदर्शन कर रहे हैं। दोस्तों, प्रश्न ये उठता है कि कितने राजनीतिक दल होने चाहिए। तो लोकतंत्र में नागरिकों का कोई भी समूह राजनीतिक दल बना सकता है। इस औपचारिक अर्थ में सभी देशों में बहुत से राजनीतिक दल हैं। भारत में चुनाव आयोग के नाम पंजीकृत कराने वाले दलों की संख्या साढ़े सात सौ से अधिक है, लेकिन हर दल चुनाव में गंभीर चुनौती की स्थिति में नहीं होता। चुनाव जीतने और सरकार बनाने की होड़ में आमतौर पर कुछ पार्टियां ही सक्रिय होती हैं। तो सवाल ये उठता है कि कितने राजनीतिक दल होने चाहिए। कई देशों में दोस्तों सिर्फ एक ही दल को सरकार बनाने और चलाने की अनुमति है और देखिए कई इसी कारण वहाँ पर एक दलीय शासन व्यवस्था कहा जाता है। चीन में सिर्फ कम्युनिस्ट पार्टी का शासन है, हालांकि कानूनी रूप से वहाँ भी लोगों को राजनीतिक दल बनाने की आज़ादी है, पर वहाँ चुनाव प्रणाली सत्ता के लिए स्वतंत्र प्रतिद्वंद्विता की अनुमति नहीं देती, इसलिए लोगों को नया राजनीतिक दल बनाने का कोई लाभ नहीं दिखता और इसलिए कोई नया दल नहीं बन पाता। हम एक दलीय व्यवस्था को अच्छा विकल्प नहीं मान सकते क्योंकि ये लोकतांत्रिक विकल्प नहीं है। किसी भी लोकतांत्रिक व्यवस्था की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता ये होती है कि कम से कम दो दलों को राजनीतिक सत्ता के लिए चुनाव में प्रतिद्वंद्विता करने की अनुमति तो होनी ही चाहिए, साथ ही सत्ता में आने पर उन्हें पर्याप्त अवसर भी रखना चाहिए। और सबसे महत्वपूर्ण बात ये कि दो दलीय व्यवस्था में चेक एंड बैलेंस यानी नियंत्रण और संतुलन की नीति प्रभावी होती है। दोस्तों, कुछ देशों में सत्ता आमतौर पर दो मुख्य दलों के बीच ही बदलती रहती है। वहाँ अनेक दूसरी पार्टियाँ होती हैं, वे भी चुनाव लड़कर कुछ सीटें जीत सकती हैं, पर दो ही दल बहुमत पाने और सरकार बनाने के प्रबल दावेदार होते हैं। और अमेरिका और ब्रिटेन में ऐसी ही द्विदलीय व्यवस्था है। दोस्तों, जब अनेक दल सत्ता के लिए होड़ करते हैं तो दो दलों से ज़्यादा के लिए अपने दम पर या दूसरों के गठबंधन करके सत्ता में आने का रास्ता ठीक ठाक अवसर हो तो इसे बहुदलीय व्यवस्था कहते हैं। बहुत सारे दल हों और कभी-कभी दोनों दलों को जब बहुमत नहीं मिलता है तो कई छोटे-छोटे दल साथ में सपोर्ट में या समर्थन में आकर जो है सरकार बनाते हैं। भारत में बहुदलीय व्यवस्था है। इस व्यवस्था में कई दल गठबंधन सरकार बनाकर बना सकते हैं जब किसी बहुदलीय व्यवस्था में अनेक पार्टियां चुनाव लड़ने और सत्ता में आने के लिए आपस में हाथ मिला लेती हैं तो इसे गठबंधन या मोर्चा कहा जाता है। 2004 के संसदीय चुनाव में भारत में तीन प्रमुख गठबंधन थे, राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन एनपीए, एनडीए, संयुक्त प्रगतिशील गठबंधन यूपीए और वाम मोर्चा वाम मोर्चा। अक्सर बहुदलीय व्यवस्था बहुत घालमेल वाली होती है और देश को राजनीतिक अस्थिरता की तरफ ले जाती है, पर इसके साथ ही इस प्रणाली में विभिन्न हितों और विचारों को राजनीतिक प्रभुत्व मिल जाता है। दोस्तों, प्रश्न ये उठता है इनमें से कौन सी प्रणाली बेहतर है? तो दलीय व्यवस्था का चुनाव करना किसी मुल्क के हाथ में नहीं है, यह एक लंबे दौर के कामकाज के बाद खुद विकसित होती है। इसमें समाज की प्रकृति, इसके राजनीतिक विभाजन, राजनीति का इतिहास और चुनावी प्रणाली सभी चीज़ें अपनी अपनी भूमिका निभाती हैं। इसे बहुत जल्दी बदला नहीं जा सकता और हर देश अपनी विशेष परिस्थितियों के अनुरूप दलीय व्यवस्था विकसित करता है। उसका कारण ये है कि दो तीन पार्टियां इतने बड़े मुल्क की सारी सामाजिक और भौगोलिक विविधताओं को समेट पाने में सक्षम नहीं होती हैं और हर देश और हर स्थिति में एक ही आदर्श प्रणाली संभव नहीं है। दोस्तों, राजनीतिक दलों में जन भागीदारी क्या है? दोस्तों, अक्सर कहा जाता है कि राजनीतिक दल संकट से गुजर रहे हैं क्योंकि जनता उन्हें सम्मान की नज़र से नहीं देखती है। ये बात आंशिक रूप से सही है क्योंकि अभी भी किसी भी देश में पूरी तरह से दल व्यवस्था को समाप्त नहीं किया जा सकता किया जा सका है और थोड़े से उतार चढ़ाव के बावजूद भारत में लोगों के दलगत जुड़ाव में बढ़ोतरी हो, हुई है और दलों की सदस्यता भी बढ़ी है। इसलिए ये नहीं कहा जा सकता है कि राष्ट्रीय दल या राजनीतिक दल समाप्त होने में है। यहाँ पर देखिए एक कार्टून है कि 27% कनाडावासी मानते हैं कि लिबरल्स को सत्ता में होना चाहिए, 35% कनाडावासी मानते हैं कि कंजर्वेटिव्स को सत्ता में होना चाहिए और अंठानवे प्रतिशत कनाडावासी मानते हैं कि सभी राजनेताओं को एक बहुत बड़ी कार की डिग्गी में बंद करके उसे नियाग्रा जलप्रपात में फेंक देना चाहिए। तो देखिए किस तरह से लोगों की राय है राजनीतिक दलों और उनके नेताओं के बारे में। दोस्तों, राष्ट्रीय दल या नेशनल पार्टीज क्या होती हैं? दुनिया के संघीय व्यवस्था वाले लोकतंत्रों में दो तरह के राजनीतिक दल हैं। एक तो संघीय इकाइयों में सिर्फ एक इकाई में अस्तित्व में रहने वाले दल या अनेक या संघ की सभी इकाइयों में अस्तित्व में रहने वाले दल। भारत में यही स्थिति है। कई पार्टियां पूरे देश में फैली हुई हैं, उन्हें राष्ट्रीय पार्टी कहा जाता है। इन दलों को विभिन्न राज्यों में इकाइयां हैं, पर कुल मिलाकर देखा जाए तो ये सारी इकाइयां राष्ट्रीय स्तर पर तय होने वाली नीतियां, कार्यक्रमों और रणनीतियों को ही मानती हैं।
देश की हर पार्टी को निर्वाचन आयोग में अपना पंजीकरण या रजिस्ट्रेशन कराना पड़ता है। आयोग सभी दलों को समान मानता है, पर ये बड़े और स्थापित दलों को कुछ विशेष सुविधाएं देता है और इन्हें अलग चुनाव चिन्ह दिया जाता है, जिसका प्रयोग पार्टी के अधिकृत उम्मीदवार कर सकते हैं। इस विशेषाधिकार और कुछ अन्य लाभ पाने वाली पार्टियों को मान्यता प्राप्त दल कहते हैं। चुनाव आयोग ने स्पष्ट नियम बनाए हैं कि कोई दल कितने प्रतिशत वोट और सीट जीतकर मान्यता प्राप्त दल बन सकता है। जब कोई पार्टी, देखिए, जब कोई पार्टी राज्य विधानसभा के चुनाव में पड़े कुल मतों का छः फीसदी या उससे अधिक वोट हासिल करता है तो कम से कम दो सीटों पर दर्ज करता है तो उसे अपने राज्य में राजनीतिक दल के रूप में मान्यता मिल जाती है। लेकिन अगर कोई दल लोकसभा चुनाव में पड़े कुल वोट का अथवा चार राज्यों में विधानसभाई चुनाव में पड़े कुल वोट का छः प्रतिशत हासिल करता है और लोकसभा के चुनाव में कम से कम चार सीटों पर जीत दर्ज करता है तो उसे राष्ट्रीय दल की मान्यता मिल जाती है। तो इस हिसाब से देखा जाए 2017 में सात राष्ट्रीय स्तर के दल थे। आपको बताना है एक प्रश्न कि वर्तमान में भारत में कुल कितनी नेशनल पार्टियां हैं, नेशनल पार्टीज भारत में कितनी हैं। ये प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है, न केवल आपके प्रारंभिक परीक्षा या मुख्य परीक्षा की दृष्टि से बल्कि इंटरव्यू के लिए भी ये पूछा जा सकता है। देखिए, राजनीतिक दलों में बहुत जैसे All India Trinamool Congress, Bahujan Samaj Party, Communist Party of India, Bharatiya Janata Party, Communist Party of India Marxism CPIM, ये सारी पार्टियां, इसके अलावा Indian National Congress, Nationalist Congress Party, ये सभी दोस्तों राष्ट्रीय स्तर की पार्टियां हैं। इसके अलावा कई सारे क्षेत्रीय दल भी होते हैं। दोस्तों, सभी प्रमुख दलों को निर्वाचन आयोग ने राज्य दल या स्टेट लेवल पार्टीज के रूप में मान्यता दी है। आमतौर पर इन्हें क्षेत्रीय दल कहा जाता है, पर यह जरूरी नहीं कि अपनी विचारधारा या नज़रिए में ये पार्टियां क्षेत्रीय ही हों। इनमें से कुछ अखिल भारतीय दल हैं, पर उन्हें कुछ क्षेत्रों में सफलता मिल पाई है। समाजवादी पार्टी और राष्ट्रीय जनता दल का राष्ट्रीय स्तर पर राजनीतिक संगठन है और कई राज्यों में इकाइयां हैं, जैसे बीजू जनता दल, सिक्किम लोकतांत्रिक मोर्चा, मिजो नेशनल फ्रंट और तेलंगाना राष्ट्र समिति जैसी पार्टियां अपनी क्षेत्रीय पहचान को लेकर सचेत हैं। दोस्तों, पिछले तीन दशकों में क्षेत्रीय दलों की संख्या और इनके ताकत में वृद्धि हुई है। इससे भारतीय संसद विविधताओं से और भी ज़्यादा संपन्न हुई है। 2014 तक किसी एक राष्ट्रीय दल का लोकसभा में बहुमत नहीं था। परिणाम स्वरूप राष्ट्रीय दल क्षेत्रीय दलों के साथ गठबंधन करने को मजबूर हुए। उन्नीस सौ छियानवे के बाद लगभग प्रत्येक क्षेत्रीय दल को एक या दूसरी राष्ट्रीय स्तर पर गठबंधन सरकार का हिस्सा बनने का अवसर मिला। इससे हमारे देश में संघवाद और लोकतंत्र मजबूत हुए हैं।
तो ये जो है क्षेत्रीय दल अपनी क्षेत्रीय विविधताओं को जो है उठाने में सफल रहे हैं। देखिए, विभिन्न क्षेत्रीय दलों की स्थिति देख लेते हैं। जो क्षेत्रीय दल हैं, Jammu and Kashmir National Conference, Jammu and Kashmir National Panthers Party और Jammu and Kashmir People's Democratic Party, ये जम्मू कश्मीर के क्षेत्रीय दल हैं। यहाँ पर उत्तर प्रदेश के राष्ट्रीय लोकदल और समाजवादी पार्टी हैं। जनता दल यू, लोक जनशक्ति पार्टी, राष्ट्रीय जनता दल और राष्ट्रीय लोक समता दल ये बिहार में। इसी प्रकार से देखिए दिल्ली और पंजाब में Aam Aadmi Party, Shiromani Akali Dal, Indian National Lok Dal हैं। जेएमएम और देखिए जेएमएम, एजेएसयू पार्टी और जेवीएम पार्टी झारखंड के क्षेत्रीय दल हैं। महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना और Maharashtrawadi Gomantak party, Goa forward party, ये गोवा और महाराष्ट्र में लड़ने वाले चुनाव राजनीतिक क्षेत्रीय राजनीतिक दल हैं। इसी प्रकार तेलंगाना में तेलंगाना राष्ट्र समिति और ऑल इंडिया मजलिस ए इत्तेहादुल मुस्लिमीन, केरल में केरल कांग्रेस और इंडियन यूनियन मुस्लिम लीग, इसके अलावा पुडुचेरी में ऑल इंडिया एनआर कांग्रेस और पट्टाली मक्कल कच्ची है। दोस्तों यहाँ पर देखिए दोस्तों, आंध्र प्रदेश में all India forward bloc, Andhra Pradesh में तेलुगु देशम पार्टी और वाईएसआर कांग्रेस पार्टी, ये सभी दोस्तों विभिन्न क्षेत्रीय दल है जो भारत के विभिन्न क्षेत्रों में सक्रिय हैं। आइए देखते हैं राजनीतिक दलों के लिए प्रमुख चुनौतियां क्या हैं। दोस्तों, लोकतंत्र के कामकाज के लिए राजनीतिक दल बहुत ही महत्वपूर्ण हैं, क्योंकि लोकतंत्र का सबसे ज़्यादा प्रकट रूप राजनीतिक दल है। इसलिए ये स्वाभाविक है कि लोकतंत्र के कामकाज की गड़बड़ियों के लिए लोग राजनीतिक दलों को ही दोषी ठहराएं। पूरी दुनिया में लोग इस बात से नाराज़ रहते हैं कि राजनीतिक दल अपना काम ठीक ढंग से नहीं करते। हमारे लोकतंत्र के साथ भी यही बात लागू होती है। आम जनता की नाराज़गी और आलोचना राजनीतिक दलों के कामकाज के चार पहलुओं पर ही केंद्रित रहती है। लोकतंत्र का प्रभावी उपकरण बने रहने के लिए राजनीतिक दलों को इन चुनौतियों का सामना करना चाहिए और इन पर जीत हासिल करना चाहिए। पहली चुनौती क्या है दोस्तों? पहली चुनौती ये है कि पार्टी के भीतर आंतरिक लोकतंत्र का न होना, ये राजनीतिक दलों की प्रमुख समस्या है। सारी दुनिया में ये प्रवृत्ति बन गई है कि सारी ताकत एक या कुछ एक नेताओं के हाथ में सिमट जाती है। पार्टियों के पास न सदस्यों की खुली सूची होती है, न नियमित रूप से सांगठनिक बैठकें होती हैं। इनके आंतरिक चुनाव भी नहीं होते हैं। कार्यकर्ताओं से वे सूचनाओं का साझा भी नहीं करते। सामान्य कार्यकर्ता अनजान ही रहता है कि पार्टी के अंदर क्या चल रहा है। उसके पास न तो नेताओं से जुड़कर फैसलों को प्रभावित करने की ताकत होती है, न कोई और माध्यम।
परिणाम ये होता है कि पार्टी के नाम पर सारे फैसले लेने का अधिकार उस पार्टी के कुछ नेता हथिया लेते हैं। चूँकि कुछ एक नेताओं के पास ये असली ताकत होती है, इसलिए जो उससे असहमत होते हैं उनका पार्टी में टिके रह पाना मुश्किल हो जाता है। पार्टी के सिद्धांतों और नीतियों से निष्ठा की जगह नेता से निष्ठा ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाती है। दूसरी चुनौती राजनीतिक दलों की ये है कि वंशवाद की चुनौती। देखिए, अधिकांश दल अपना कामकाज पारदर्शी तरीके से नहीं करते हैं, इसलिए सामान्य कार्यकर्ता के नेता बनने और ऊपर आने की गुंजाइश काफ़ी कम होती है। जो लोग नेता होते हैं वो अनुचित लाभ के लिए अपने नज़दीकी लोगों को, यहाँ तक कि अपने ही परिवार के लोगों को आगे बढ़ाते हैं और वंशवाद की प्रवृत्ति राजनीतिक दलों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण चुनौती या समस्या है। तीसरी चुनौती दलों में खासकर चुनाव के समय पैसा और आपराधिक तत्वों की बढ़ती प्रवृत्ति है। पार्टियों की सारी चिंता चुनाव जीतने की होती है और इसलिए वो सारे हथकंडे अपनाने का प्रयास करते हैं, जैसे अमीर लोगों को, अपराधी प्रवृत्ति के लोगों को चुनाव लड़वाते हैं। चौथी चुनौती पार्टियों के बीच विकल्पहीनता की स्थिति है। सार्थक विकल्प का मतलब होता है विभिन्न पार्टियों की नीतियों और कार्यक्रमों में महत्वपूर्ण अंतर हो, और हाल के वर्षों में दलों के बीच वैचारिक अंतर कम हो गया है और ये प्रवृत्ति दुनिया भर में दिखती है। जैसे ब्रिटेन की लेबर पार्टी और कंजर्वेटिव पार्टी के बीच अब बड़ा कम अंतर रह गया है। दोनों दल बुनियादी मसलों पर सहमत हैं और उनके बीच अंतर बस ब्यौरों का रह गया है कि नीतियाँ कैसे बनाई जाएं, उन्हें कैसे लागू किया जाए, और अपने देश में भी सभी बड़ी पार्टियों के बीच आर्थिक मसलों पर बड़ा कम अंतर रह गया है। जो लोग इससे अलग नीतियाँ चाहते हैं उनके लिए कोई विकल्प उपलब्ध नहीं है। कई बार लोगों के पास ये एकदम नया नेता चुनने का विकल्प भी नहीं होता, क्योंकि वही थोड़े से नेता हर दल में आते जाते रहते हैं। यहाँ पर हमने जो चर्चा की है राजनीतिक दलों के समक्ष आने वाली चुनौतियाँ, तो ये देखिए बर्लुस्कोनी की कठपुतलियाँ। देखिए बर्लुस्कोनी इटली के प्रधानमंत्री थे और वो इटली के बड़े व्यवसायियों में एक हैं। उन्नीस सौ तिरानवे में गठित फोर्जा इटालिया के नेता हैं। उनकी कंपनी कई टीवी चैनल, सबसे महत्वपूर्ण प्रकाशन गृह, एक फुटबॉल क्लब और बैंक की मालिक है। और ये कार्टून पिछले चुनाव के समय का है कि किस तरह सब कुछ उनके हाथ में कठपुतली की तरह नाच रहा है। एक दली देश, यहाँ पर देखिए एक दली देश और व्यवसायी अमेरिका, कैसे किस तरह से ये कार्टून अमेरिका में रिपब्लिकन पार्टी की राष्ट्रपति जॉर्ज बुश के कार्यकाल में बना था। इस पार्टी का चुनाव चिन्ह हाथी है और अ, कार्टून देश के सभी प्रमुख संस्थानों पर कारपोरेट अमेरिका का नियंत्रण होने का संकेत करता है कि सब जगह किस तरह से दोस्त और दुश्मन, उच्चतम न्यायालय, ऊंची सदन, राष्ट्रपति, निचला सदन, व्यवसायी अमेरिका, सब जगह हाथी का ही कब्जा है। दोस्तों यहाँ पर देखिए कि आप तो पहले से ही धन कुबेर हैं, फिर चुनाव क्यों लड़ना चाहते हैं? ये किस तरह से देखिए चुनाव के समय का जो पर्चा दाखिला होता है, नामांकन प्रक्रिया होती है, उसमें किस तरह से अधिकारी प्रश्न पूछ रहा है। आइए जानते हैं दलों को कैसे सुधारा जा सकता है। दोस्तों, राजनीतिक दलों के सामने कई चुनौतियां हैं। इनका सामना करने के लिए ज़रूरी है कि राजनीतिक दलों में सुधार हो। ऐसे में सवाल ये उठता है कि क्या राजनीतिक दल सुधरने को तैयार हैं? अगर नहीं तैयार हैं तो क्या उन्हें सुधरने को मजबूर किया जा सकता है? दुनिया भर के नागरिक इन सवालों को लेकर परेशान हैं। ये ऐसा सवाल है जिसका जवाब आसान नहीं है। लोकतांत्रिक व्यवस्था में आखिरी फैसला राजनेता करते हैं, जो विभिन्न राजनीतिक दलों का प्रतिनिधित्व करते हैं। लोग उनको दल बदल सकते हैं, पर उनकी जगह फिर नए नेता ही जगह लेते हैं। अगर वे सभी सुधरना नहीं चाहते तो कोई भी सुधारने के लिए कैसे मजबूर किया जा कर सकता है। हमारे देश में नेता और राजनीतिक दलों को सुधारने के जो प्रयास किए गए हैं उनके बारे में आइए जानते हैं। पहला है कि विधायकों और सांसदों को दल बदल करने से रोकने के लिए संविधान में संशोधन किया गया। दल बदल ऐसा आ, होता है कि विधायिका के लिए किसी दल विशेष से निर्वाचित होने वाले प्रतिनिधि का उस दल को छोड़कर किसी दूसरे दल में चले जाना जो दल सरकार बना रही हो। तो इसमें दल बदल पर रोक लगाई गई है और अपन कानून के अनुसार दल बदल करने वाले सांसद या विधायक को अपनी सीट भी गंवानी पड़ सकती है। तो एक जो है आ, काम तो ये किया गया है। दूसरा ये है कि उच्चतम न्यायालय ने पैसे और अपराधियों का प्रभाव कम करने के लिए एक आदेश जारी किया है और इस आदेश के द्वारा चुनाव लड़ने वाले उम्मीदवार को अपनी संपत्ति के मामलों का ब्यौरा एफिडेविट या शपथ पत्र के माध्यम से देना पड़ता है और उम्मीदवार द्वारा दी गई सूचनाओं की जांच की जाती है और पक्की सूचनाएं उपलब्ध होने लगी हैं। लेकिन ये कोई नहीं बता सकता है कि इनके द्वारा शपथ पत्र में दी गई सूचनाएं सही हैं या नहीं। तीसरी बात यह है कि चुनाव आयोग ने एक आदेश के जरिए सभी दलों के लिए सांगठनिक चुनाव कराना, आयकर का रिटर्न भरना जरूरी बना दिया है। दलों ने ऐसा करना शुरू भी कर दिया है, पर कई बार ऐसा सिर्फ खानापूर्ति के लिए किया जाता है। ये बात अभी तक जो है कही जा सकती है कि राजनीतिक दलों में अंदरूनी लोकतंत्र मजबूत हुआ है। इनके अलावा राजनीतिक दलों में सुधार के लिए कई और कदम सुझाए जा सकते हैं। देखिए, राजनीतिक दलों के आंतरिक कामकाज को व्यवस्थित करने के लिए कानून बनाया जाना चाहिए और सभी दल को अपने सदस्यों की सूची रखनी चाहिए, अपने संविधान का पालन करना चाहिए। राजनीतिक दल महिलाओं को एक खास न्यूनतम अनुपात में जरूर टिकट दें और इससे राजनीतिक दलों में महिलाओं की भागीदारी बढ़ेगी। चुनाव का खर्च सरकार उठाए, सरकार दलों को चुनाव लड़ने के लिए धन दे। ये मदद पेट्रोल, कागज़, फोन वगैरह के रूप में हो सकती है। और राजनीतिक दलों ने अभी तक इन सुझावों को नहीं माना है। अगर इन्हें मान लिया गया तो संभव है कि इसमें कुछ सुधार हो, लेकिन हर राजनीतिक समस्या के लिए महज कानूनी समाधान की बात करना सही नहीं है। दलों को ज़रूरत से ज़्यादा नियमों में जकड़ना नुकसानदेह भी हो सकता है और इससे सभी दल कानून को दरकिनार करने का तरीका ढूंढ लेंगे।
दो और तरीके हैं जिनसे राजनीतिक दलों को सुधारा जा सकता है। पहला तरीका है राजनीतिक दल पर लोगों द्वारा दबाव बनाने का। ये काम चिट्ठियां लिखने, प्रचार करने और आंदोलन के जरिए किया जा सकता है। आम नागरिक दबाव समूह जो है देखिए सोशल मीडिया आंदोलन के माध्यम से ये काम कर सकता है। अगर दलों को लगे कि सुधार न करने की जगह उनका जनाधार गिरने लगेगा या उनकी छवि खराब होगी तो इसे लेकर वे गंभीर होने लगेंगे। और सुधार का दूसरा तरीका है सुधार की इच्छा रखने वालों का खुद राजनीतिक दलों में शामिल होना। लोकतंत्र की गुणवत्ता लोकतंत्र में लोगों की भागीदारी से तय होती है और अगर आम नागरिक खुद ही राजनीति में हिस्सा न ले तो बाहर से ही बातें करते रहे तो सुधार मुश्किल है। खराब राजनीति का समाधान है ज़्यादा से ज़्यादा राजनीति और बेहतर राजनीति। हम इस बात की चर्चा आगे भी करेंगे कि किस प्रकार से जो है राजनीतिक दलों को सुधारा जा सकता है, उसके लिए क्या कदम उठाए जा सकते हैं। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो दसवीं कक्षा के एनसीईआरटी राजनीति विज्ञान का छठा अध्याय राजनीतिक दल। वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।